दोस्तों इस प्रोग्राम दे जरीए उना मुद्यां दे उते गल होंदी है उना मसलियां दे गल होंदी है जो की तार्मक समाजक आते कहीं अजे मुद्दे बने हन जिनाने ने नैशनल आते इंटरनेशनल प्लैटफोर्म देते एक अवाज बनाई है और उन अवाजानू असी तो आठे सामने लाएके आने हैं उना मसलिया नो आठे सामने लाएके आने हैं सोशल मीडिया दे उते अफ़ामादा चाय बजार गरम हैं लेकिर असी कोशिश करते हैं कि उस खबर नूँ सई तरीके नाल अथेंटिकेट करके उन्हों इन्वेस्टिगेट करके तो अटेस सामने लाएके हैं ये ताकि असली खबर जड़ी है जिस खबर दे पिछे असी लग अहलों अच्छा कर दे ऊहरो हो सके लेकिन जेकर तौन लगदा किथे ना किथे अजी घल नहीं होँदीता तो सी जरूर मैंनू मैं वेख दा तो स्पाइब जरी मेल सामने ओन दी आ हैं और मैंनों बहुत अच्छा लागदा कि जड़ तुसे मनों मेल्स करदे उ और मेल दे पर तुसी अपनी तर्क जड़े ने अपने गल जड़े और रख दियो और कोशिश साड़ी एयर रहें दिया कि जद साड़ी कौम दी गल आउंदी जद सिख कौम दी गल आउंदी जए ओ कोई वी शक्षित होए जद ओ सिख कौम दा सरफकर नाल उच्चा करदा तैसी जरूर उन्नों तो आड़े सामने लाएके आने हैं और जेकर कोई मसले होंदे हन तार्मा का मसले या फिर समाजा का मसले ओवी असी तो आड़े बिल्कुल सामने लाएके आने हैं ताकि उस बारे भी विचार बतादरा किता जा सके और मैं अपने सारे वियोस नों बहुत-बहुत त दूर्थ है गिया और मैंनों बहुत अच्छा लाग दा है कि जट उसे अपने फोन कॉल्स जरीए अपने वेल्यूबल फीडबैक अपने कमेंट्स जड़े है सनू पुचाँ देओ दोस्तो तो अनू याद हुने मैं एक मसला तवड़े सामने लेके आया सी पिछले वीक और असी इस मुद्धे देविच विचार वटांदरा किता सीगा अफगानी सिखां बारे अफ़तार सिंग खाल सा जो की कट गिनती पाई चारे दी नुमायंद की करन जा रहे सन संसदे विच और पहले सिख सीगे बौत दाक्याबाद बड़े ताक्याबाद की उना नू हुन सनमानित कीता गया सीगा अफगानी स्तान दे विच और पहले सिख वन जो अफगान अफगानिस्तान दे विच जलालावाद दे विच जद एक वफद जड़ा एक डैलीगेशन है जदो मिलन जानदा है उथे दे प्रेजिडेंट नू ता किते ना किते कई ताकता नू ए बरदाश नहीं होंदा और बॉम बलास दे विच पंदरा सिख पाईचारे दे लोग और हिंदू पाईचारे दे लोग मारे जान दे हैं अज अपा इसी ने लाएके विचार वटांदरा कर रहे हैं और असी श्रता अंजली पेट कर रहे हैं उना सिखानू उना हिंदू पाईचारे दे लोग जो की इस बॉम बलास दे विच मारे गए हैं असी अरदास कर दे हैं काल पुरक नू की उना दी आत्मा नू शांती मिल अज कि जड़े इस बॉम बलास दे विच साड़े पाईचारे दे लोग जड़े मारे गए हैं आखिरकार उना दा कसूर की सीगा और अफगानिस्तान दे विच सिख पाईचारे नू राएकि आसी वोटा भी किता सीगा कि उनानों कई मुश्क्कलना सामना करना पार रहे हैं साधे नाल नुमाइंदगी करन वाले अफगानी सिख लीटर भी साधे नाल जुड़े सीगे सिख बुद्धी जीवे भी जुड़े सीगे जिनने अपना विचार दस्या कि अफगानिस्तान दे विच वजदे सिख पाई चरदनल की हो रहे है और मैं लगातार केंदा कि जो की साधी कौम दे विच हिस्सा बने है जो की सहयोग कर रहे है और गुरु गरन साहीब जीनों मन रहे है ते सानू वाकई ओधी तारिफ करनी चाहिदी है और सिख कौम उन्हा सारें दी तारिफ कर दिया है जो की एक निशान साहीब दे ठले होके जद कौमी मसले दे वेच कठे हो जाने हैं ते सानू उन्हा दी तारिफ करनी जुरूर बन दी है और साड़ा सर जीड़ा फकरनाल उच्छा होंदा कि जद कोई नुमायंदए या फिर कोई लीडर जद सिख कौम दी नुमाइंदगी कर दा और वाकि दिखा होंदा कि देखो ऐजन सिख एजन अपने आपनू जदो रीप्रेजेंट करदा है लोकां दे सामने और जद दसदा है कि मेरी कॉम्निटी ऐ है किया और मैं अगे तो एदी नुमायंदगी करनागा तो सानू बहुत ही मान मैसूस होंदा है सानू मान मैसूस होया भी जद सानू खबर आई कि अफ्तार सिंग खालसा हुन अफगान संसद दी नुमायंदगी करन के कट गिनतियां दी और पहले सिखोन के जो की पग बन के अफगानिस्तान दी संसद दी जौन के लेकिन मैंने लागता है कई ताकता नू एमन्जूर नहीं सिखा कई लोका नू एमन्जूर नहीं सिखा जिना ने हाथा कीता इन्वेस्टिकेशन चल रही है और विदेशां दे विच वस्दे संगत नू इस बॉम बुलाज ने बहुत ठेस पहुंचाईया उननों बहुत तक्खा होया उना दे नाल कि आखिरकार एक क्यों हो गया और सिखा जाना दे नाल रापता कायम कीता उस तों बाद जेड़े सारे वकवक जमाता हन चाहिए और इश्रोम नी गुद्वारा परबंदक कमेटी होए इस मुतल्रक चाहिए और दिलिस शिख गुद्वारा परबंदक कमेटी होए उनना ने वी एहम जानकारियां उथेदे सि कोशिश किती हो जानन दी कोशिश किती आखिरकार है होया किया और क्यों सिख पाइचारे दे लोका नूँ और हिंदू पाइचारे दे लोका नूँ जाने की कट गिनतिया नूँ क्यों निशाना बनाया गया अफगानिस्तान दे विच सवाल बन दे हन लेकिन इस मुतलक जद स साहे दो जथेदार ने उन्हाने इस मुतलग की कुछ अपनी प्रतिक्रिया देती पहले आपा वेख लेने और कुछ तस्वीरा वेख लेने हैं कि जो इस बॉंब लास दे विच वापनी गानस्तान दे विच सिखांते हिंदूआं दा वाफद उठों दे राश्टर पती नू जलालाबाद शेर विखे मिलन वासते जा रहा सी उन्हान दो ते आत्म काती पाम हमला करके उन्हानू मारिया गया है ये बहुत ही दुखदी गल है सानू सारे नो इस दुखदी कड़ी वे चोनदे नाल से जोगी बना चाहिए और पंजाब सरकार वी ते सेंटर सरकार वी व ऐंदे ने उन दी जानमाल दी राखी यकीनी बनाई जावे एरिक अटेक अन्दी सिख डेलिगेशन इं जलालाबाद who was about to visit the president of Afghanistan who was visiting Jalalabad today around 3.30 in the evening, early evening time. There was a bomb attack on this delegation and all 15 of them lost their lives. 11 people have been confirmed. This is the list of 11 people and four dead bodies are not yet been identified. विदेश मंत्री शुष्मा सवराज जीनाल भी एक अलबाद कीती. ओन दस्या की जेड़ी उते सेखने, ओन अदे परवार जेड़े थे हिंदोस्तांच रहरे ने, ओचोंदे ने ओन अदे डेड़ बोडिस नू हिंदिया चले अंदा जावे, जेड़े बहुत बुरी तरां फटरोए ने, जेड़े सीरियस ने, ओन अदे इलाज़रा भी चिंता किती जावे, और जेड़े उते लोग पिछे ने, ओन अले सेफटी और स्क्योर्टी दी चिंता किती जावे. लगबक असी हजार लोग वो थो पॉलेडी पलाइन कर चुके गुर्दरा प्रबंदक कमेटी इन दुखदाई कटना दी आत निंदन जो कटना दी गंबीर शब्दा दे विच निंदा कर दी या ते जड़े लोगो थे फैक्टर डो एने उना दे परवाराना हम दर्दी परग आज बंद रहांगे एदे सबंदे वेच अंतरास्टी पदर ते मंगठाउन लेई मान जोग प्रदान साफ पाई गोविन सिंग जी लोंगवाल एक वफदे नाल ग्रह मंतरी नूं मिलने ते तुसी वेख्या वखवख प्रतिक्रिया जडियां सुनननों मिलिया मैं देख प देख सक दियो जड़ा बॉम ब्लास्ट आए वापरेया जलालाबाद दे विच जद एक वफद मिलन जारया सी का और खास्त और ते जद सिख पाई चारे दे लोग और हिंदू पाई चारे दे लोग मिलन गये सी के उथे दे प्रेजिडेंट नू ता उत्थू बाद आए हा जो की हुन नुमाइंद की करन वाले सी के संसा दे विच ओ वी इस बॉम ब्लास्ट दे विच मारे गए हन। बहुत अफसोस अनू होंद है ऐस सुनके और बहुत अफसोस हो भी रहा है तो अड़ी प्रतिक्रिया भी लमागा और वक वक जमाता दे जड़े ओदे दार ने उन झाले सुनके जड़ बढ़े ओझा साथ हो भी लमागा और वक जनरो हो भी सानू है झाले सटूऑ लिचार सकत्स के सुनके.